Hello friends and welcome back to our channel Smart Traders Club. और दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इस चैनल के माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से हम Nifty 50 और बैंक Nifty का डेली एनालिसिस करते हैं। ये एनालिसिस करने के लिए हम यूज करते हैं Technical Analysis का और साथ में रीड करते हैं Option Chain को। दोस्तों, ये एनालिसिस करने के साथ में ही नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में Nifty 50 और बैंक Nifty में जो Levels पॉसिबल होते हैं, हम उन Levels के बारे में डिस्कस करते हैं, उन्हें नोट डाउन करते हैं, ताकि नेक्स्ट डे जब भी आप Nifty 50 या बैंक Nifty में कोई पोजीशन बनाएं तो इन Levels को ध्यान में रखते हुए अपनी स्ट्रेटजी को डिजाइन कर सके। साथ में हम डिस्कस करते हैं हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में and logic behind that trade too. दोस्तों, हमारी कोशिश होती है कि ये वीडियो आप तक रोज रात को 9 बजे या 9 बजे के पहले पहुंच जाए। साथ में इस चैनल पर आपको Technical Analysis और ट्रेडिंग टेक्निक से रिलेटेड वीडियोस भी रेगुलरली देखने को मिलते रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ऑप्शंस के अंदर, डेरिवेटिव्स के अंदर ट्रेड करते हैं तो Option Chain को किस तरह से इफेक्टिवली रीड करना चाहिए, कौन से स्ट्राइक के ऊपर में बायर एक्टिव है या सेलर्स एक्टिव है, या कौन से स्ट्राइक पे काम करने की वजह से आपको मैक्सिमम बेनिफिट हो सकता है। इसी के साथ में टेक्निकल पैटर्न्स को किस तरह से डेरिवेटिव्स के साथ में मिक्स करके ट्रेड करें, इन सब सब्जेक्ट को कवर करते हुए वीडियोस आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से नई नई चीज़ों को सीखते रहने के लिए और अपने आप को अपडेट रखने के लिए हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। इसी के साथ अगर आप हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं, उसकी मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे सिल्वर, गोल्ड एंड प्लेटिनम ये तीन मेंबरशिप हम ऑफर करते हैं। इनके सब गोल्ड आपको Nifty और बैंक Nifty के जो डेली के फ्यूचर्स के लेवल होते हैं हम आपके साथ में वो शेयर करते हैं। और अगर आप प्लेटिनम मेंबरशिप के लिए जाते हैं तो आपसे लाइव मार्केट के अंदर में जो मैं ट्रेड इनिशिएट करता हूं उस ट्रेड के बारे में इंफॉर्मेशन भी शेयर करता हूं। सो दोस्तों, शुरू करते हैं हम हमारा आज का वीडियो जो है Nifty 50, बैंक Nifty और हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में।
सो दोस्तों, शुरू करेंगे इंडिया विक्स के साथ में। 21.01 पे काम करता हुआ नजर आ रहा है, 0.55, 2.69% का गेन देखने को मिल रहा है। पिछले तीन दिन से कंटिन्यूसली इतना ही गेन देखने को मिलता है। सो अगर हिसाब से बात करें तो लगभग लगभग 6% से ज्यादा का गेन हो चुका है पिछले तीन दिनों के अंदर में। और आप देख सकते हैं जो हमने एक दिन का पर्टिकुलरली एक दिन का कूल डाउन दिया था, एग्जैक्टली उसी लेवल के आसपास में आके काम कर रहे हैं। 20 के ऊपर इंडिया विक्स काम करना थोड़ा सा वोलाटिलिटी बढ़ाते हुए नजर आता है। तो कॉशियस व्यू, यस, इंडिया विक्स के हिसाब से मैं थोड़ा सा कॉशियस होकर चल रहा हूं। आज दिन के अंदर मूवमेंट हमें उस हिसाब से देखने को मिला भी है। सो, कल का एक इवेंट के पहले इंडिया विक्स 21 पे काम करता हुआ नजर आ रहा है। Nifty माइनस फिफ्टी थ्री और बैंक Nifty प्लस सेवेंटी फाइव, उल्टे ही कहानी हो रही है यहाँ पे। सो Nifty 14,146 पे क्लोज दिया है, 50.53 पॉइंट्स नीचे कल के मुकाबले में, और बैंक Nifty ने 31,797 पे क्लोजिंग दिया हुआ है। दिन भर में क्या हम 32,000 तोड़ पाए? बिल्कुल नहीं। इनफैक्ट 31,982 से हम रिटर्न हुए।
Nifty के अंदर में 14,245 44 का कुछ हमने हाई लगाया हुआ है। सो, कल के वीडियो में हमने क्लियर कट बात किया था कि ये लेवल आने के चांसेस हैं, लेकिन वहां से 100-150 पॉइंट का आपको डीप देखने को मिलेगा। हमने दिन में लो भी बनाया 14,039 का, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट लेवल था और हमने ऑलरेडी चार्ट के ऊपर में उसके बारे में डिस्कस भी किया हुआ है। Bank Nifty 31,500 तक नहीं पहुंचा, 550 तक पहुंचते ही वहां से बाइंग देखने को मिली और वहां से लगभग लगभग 250 पॉइंट ऊपर जाके क्लोजिंग देने में सक्सेसफुल रहा है। दिन के दौरान आपका पुट कॉल रेशियो ऊपर की तरफ काम कर रहा था, 1.70 1.73 तक गया था, जिसके चलते हुए हमें डीप देखने को मिला है और पुट कॉल रेशियो में बढ़िया करेक्शन देखने को मिला है। डिस्कस करेंगे उसके बारे में भी, चार्ट के ऊपर में भी समझने की कोशिश करेंगे कि Nifty और बैंक Nifty ने किस तरह का पैटर्न बनाया है। देख लीजिए पहले दोनों Nifty और बैंक Nifty दोनों फिलहाल के टाइम पे प्रीमियम में काम कर रहे हैं, ये बढ़िया बात है। डेरिवेटिव डेटा समझ लेते हैं वो किस तरह से इंडिकेशन दे रहे हैं कि क्या हो सकता है कल के दिनों में। <clears throat> जब हम एक इवेंट के पहले होते हैं, यानी जो कल का इवेंट है उस इवेंट के पहले, एक्सपायरी की, मैं वीकली एक्सपायरी की बात कर रहा हूं, जब हम एक इवेंट के पहले होते हैं तो डेटा जो होते हैं पुट कॉल रेशियो वगैरह इतना इंपॉर्टेंस नहीं रखते, क्योंकि इवेंट में किसी भी तरफ पे काम हो सकता है। लेकिन फिर भी समझना जरूरी है कि मूड माहौल क्या बन रहा है। शुरुआत करेंगे लॉन्ग पोजीशन के साथ में। एफआईआई का लॉन्ग पोजीशन के साथ क्या हो रहा है। एफआईआई ने कल के दिन में 0.07% लॉन्ग पोजीशन कम किया था, आप अनचेंज बोल सकते हैं। आज के दिन में 0.40% लॉन्ग पोजीशन फिर से कम कर दिया है। सो, क्या है अब फिलहाल लॉन्ग पोजीशन क्या है, 77.87% पे लॉन्ग बना के फिलहाल के टाइम पे काम कर रहा है एफआईआई। अच्छा, ये अभी भी जब तक 65 के ऊपर काम करता है तब तक अच्छा है, कोई गलत नहीं है। हाँ, दिन में, दिन के दौरान डेफिनेटली आपको थोड़े से, I mean to से इंट्राडे के अंदर में डेफिनेटली आपको थोड़े बहुत प्रॉफिट बुकिंग, थोड़े से लॉन्ग पोजीशन कम होते हुए नजर आए, लेकिन जब ये 65 के नीचे सस्टेन करें तो थोड़ा सा कॉशियस हो जाना चाहिए कि एक बार रिवर्सल का ट्रेंड आ सकता है। <clears throat> फिलहाल 77 पॉजिटिव है, यहां से पॉजिटिव ही समझ के चलिए आप। सो फ्यूचर इंडेक्स के अंदर में या इंडेक्स फ्यूचर के अंदर में क्या करते हुए नजर आए एफआईआई आज के दिन में? पिछले पांच दिनों की अगर मैं बात करूं तो पांच दिनों के अंदर में फर्स्ट ऑफ ऑल हजार का आंकड़ा पार नहीं हुआ है इंडेक्स फ्यूचर के अंदर में। मैक्सिमम जो था वो 942 था। कल के दिन में माइनस वन सेवेंटी सिक्स, यानी कल के दिन में 176 करोड़ की प्रॉफिट बुकिंग हुई थी और आज के दिन में 295 करोड़ की प्रॉफिट बुकिंग हुई है। ये अगर डेटा कंटिन्यू हुआ, थर्ड डे भी आता है यानी कल के दिन में, तो हमें चिंता करने की जरूरत है। अगर हम बुल साइड में बैठे हुए तो, तो हमें थोड़ा टेंशन लेने की जरूरत है। आज के दिन के डेटा के हिसाब से 295 बहुत बड़ा डेटा नहीं है, जब इतना ऊपर रैली कर गया तो थोड़ा बहुत तो प्रॉफिट बुकिंग होना चाहिए, तो वही दिख रहा है यहाँ पे। जब ये तीन फोर फिगर्स में जाना चालू करे तब तकलीफ की बात हो जाएगी।
स्टॉक फ्यूचर्स के अंदर में भी थोड़ा सा डेटा वहां पे कम होते हुए नजर आ रहे हैं। कल के दिन में स्टॉक फ्यूचर्स के अंदर में जो एफआईआई ने 97.46 करोड़ की बाइंग की थी, आज के दिन में माइनस, माफ करिए, कल के दिन में जो 111 करोड़ रुपीस की सेलिंग की थी, आज के दिन में 97.46 करोड़ की बाइंग आते हुए नजर आई। तो ठीक ठाक है। कैश के बारे में बात करें अगर कैश के अंदर में, तो कैश के अंदर में एफआईआई ने आ, कल के दिन में आ, अगर देखिए तो six eighty nine, nine eighty six crore rupees की बाइंग की थी। आज के दिन में थोड़ा सरप्राइजिंग फिगर है और वो है 483 करोड़ रुपीस की सेल। डीआईआई भी सेल करते हुए नजर आया हुआ है 380 करोड़। अब इसमें दो चीज समझ के चलिए। पहला चीज 380 करोड़, 490 करोड़, 715 करोड़, ये डीआईआई की तरफ से सेल का फिगर कंटिन्यूसली कम होता हुआ नजर आ रहा है। एफआईआई की तरफ से बाई का फिगर कंटिन्यूसली कम होता नजर आ रहा है। इनफैक्ट सबसे बड़ी बाइंग जो पिछले पांच दिनों में एफआईआई ने की है वो 1843 करोड़ की है। कल के दिन में nine eighty six, nine eighty six crore की बाइंग थी, आज के दिन में 483 करोड़ की बिकौली करते हुए नजर आया। <clears throat> कॉशियस भी बनता है यहां से भी। पुट कॉल रेशियो के बारे में बात करते हैं। सो पुट कॉल रेशियो कल के दिन में कितना था? 1.62 था Nifty का, आज 1.24 है। अगर कोई और दिन होता तो हम लोग क्लियरली बोल सकते थे चलो 1.24 है, एक बार थोड़ा सा डीप मिलेगा, बाय करेंगे, लॉन्ग बनाएंगे। लेकिन पुट कॉल रेशियो सिर्फ देखते हुए आज के दिन में ये नहीं बोला जा सकता कि कल बाय कर लेना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए वो रीजन बता देते हैं, क्योंकि कल इवेंट है। सो <clears throat> वन साइड मूवमेंट मिल सकते हैं, झटके मिल सकते हैं। हाँ, इतना बोला जा सकता है अगर ये और नीचे जाता है 1.10 के आसपास में आता है तो एक बार बाय करना बनता है। सो डेफिनेटली बाइंग अपॉर्चुनिटी खोजेंगे कल के दिन में। और ऐसा है नहीं कि कल, ऐसा नहीं है कि कल के दिन मार्केट एकदम गिर के ही चालू होगा। 1.24 ये पॉजिटिव है इंडेक्स के लिए, पॉजिटिव है लॉन्ग पोजीशन इंडेक्स के लिए। एफआईआई की 176 295 करोड़ की बिकवाली ठीक है, न्यूट्रली समझ के चलिए। तीसरे दिन का फिगर इंपॉर्टेंट रहेगा। F I I minus four eighty three, three eighty crore, तो बिकवाली कम होती हुई नजर आ रही है। एफआईआई की तरफ से खरीदारी कम होती हुई नजर आ रही है और <clears throat> स्टॉक फ्यूचर न्यूट्रल है फिलहाल के टाइम पे। सो ये बात हो गया डेरिवेटिव डेटा के बारे में। एक इंपॉर्टेंट चीज जो मैं आपको बताना चाहता हूं वो ये है कि परसों के दिन में पुट राइटिंग 58.47% के आसपास में थी, लगभग लगभग 58-57% के आसपास में। कल 50% थी और आज फिर से बढ़ के 57, 58.47% के आसपास में हो गई है। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है आइदर उस पर्टिकुलर डेटा के नीचे, पर्टिकुलर लेबल के नीचे एक्सपायरी एक्सपेक्ट नहीं हो रही है, या तो मार्केट ऊपर जाने की तैयारी कर रहा है। ये दोनों चीज में पॉसिबल है। तो कल के दिन में अगर इतना एफआईआई शॉर्ट करके जा रहा है, सो आप एक लेवल 14,000 का एक्सपेक्टेशन रखिए, देखेंगे Option Chain के ऊपर में कहां पे राइटिंग ज्यादा हुई है, लेकिन उस एक पर्टिकुलर लेवल से नीचे जाने की शंका कम है, वो लेवल हम Option Chain के ऊपर डिस्कस करेंगे। चलिए, इतना डिस्कशन हो गया है, डेरिवेटिव डेटा से थोड़े संकेत समझ लिए हैं। अब समझने की कोशिश करते हैं कि आज के दिन में हमने कौन सा ट्रेड इनिशिएट किया था।
सो फ्रेंड्स, ट्रेड के बारे में बात करें तो आज के दिन में कोई भी मैंने ट्रेड इनिशिएट नहीं किया था। Actually I have taken leave today. Why so? Reason being I just wanted to check कि मेरा जो सिस्टम है वो कहीं कुछ गलत सिग्नल्स तो नहीं दे रहा है। We need to modify our system. तो डेफिनेटली उसके लिए मैंने आज ब्रेक लिया हुआ था। येस, मैंने दो तीन ट्रेड इनिशिएट किए, लेकिन वो ट्रेड मैंने किसी से शेयर नहीं किए थे, इसके लिए मैं यहाँ पे आपको उसके बारे में बता नहीं रहा हूँ। सो, अगर आप हमारे यूट्यूब में पे प्लेटिनम मेंबर हैं तो आपको ज़रूर यूट्यूब के कम्युनिटी टैब के अंदर में मैसेजेस मिल रहे होंगे। अगर आप यूट्यूब के मेंबर नहीं, अगर आपने वेबसाइट के थ्रू मेंबरशिप ली है तो आपको व्हाट्सएप के ऊपर में ये सारे मैसेजेस मिल रहे होंगे। अगर नहीं मिल रहे हैं तो eight two nine one eight zero two nine two six के ऊपर में आप कांटेक्ट कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं या एसएमएस कर सकते हैं, ताकि आपको ये मैसेज जो है आपके मोबाइल पे व्हाट्सएप पे मिलने चालू हो जाए। चलिए आगे बढ़ते हैं। Nifty और बैंक Nifty कल की एक्सपायरी कहां पे एक्सपेक्टेड है, समझने की कोशिश करते हैं। सो, दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Nifty के बारे में। बैंक Nifty का व्यू आपको थोड़ी देर में यहाँ ऊपर कार्ड पे क्लिक करके देखने को मिल सकता है। चलिए बात कर लेते हैं Nifty के बारे में। क्लोजिंग कहाँ हुई है? लगभग लगभग 14,134 के आसपास में, ऊपर से लगभग 100 पॉइंट नीचे और लो से लगभग लगभग 100 पॉइंट ऊपर, एकदम बीच में जाके आज के दिन में क्लोजिंग दी हुई है। पहला कैंडल ही प्रॉफिट बुकिंग दिखा रहा था जो कि 14,240 के 40 के आसपास में ओपन हुआ था। संभलने की कोशिश हुई लेकिन हर एक ट्राई जो है वो अनसक्सेसफुल रहा। और देखिए 14,217, देन हमने इंपॉर्टेंट लेवल 14,178 तोड़ा और नीचे के लेवल्स हमने बनाए। पांच मिनट के कैंडल पे देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि 14,150 के आसपास में, 14,100 के आसपास में और 14,050 के आसपास में तीनों जगह पे बाइंग देखने को मिली थी हमें। लेकिन असली बाइंग जो आया वो दिन का लो 14,048 तोड़ के उसके ऊपर ही देखने को मिला। पिछला लास्ट का कुछ मिनट्स मैं बोल सकता हूँ, आधा घंटा बोल दीजिए, आधे घंटे के आसपास में रिकवरी अच्छी देखने को मिली और हम लगभग वहां से ऑलमोस्ट 100 पॉइंट ऊपर आते हुए नजर आए। सो इंपॉर्टेंट Levels तो अब क्लियर है माइंड के अंदर में कि 14,082 अच्छा लेवल है, 14,040 एक बढ़िया लेवल है जहां से बाइंग इनिशिएट की जा सकती है, 82 भी बढ़िया लेवल है, नीचे की तरफ सपोर्ट मिलेगा इसके आसपास में अगर मिलता है तो बाय कर लेना चाहिए। और इवन अगर ऊपर की तरफ जाता है so I don't feel this 14,178 will create more problem, ज़्यादा प्रॉब्लम तो नहीं क्रिएट करना चाहिए। इनफैक्ट अगर डाउ फ्यूचर सही रहा तो शायद इसके ऊपर ही ओपनिंग देते हुए हम नजर आएंगे, लेकिन येस ऊपर की तरफ 14,220 से लेके 14,250 एक बार आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। इसके ऊपर काम करते हैं, 14,300 का लेवल देखने को मिल सकता है। सो एक्सपेक्टेशन कहाँ है, Nifty कल के दिन में कहाँ पे क्लोजिंग दे सकता है, Option Chain पे उसे समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन जो Levels हैं, कल भी हमने डिस्कस किया था तो डिस्कशन में हमने सीधा बोला था कि अगर 14,300 से मिला, उसके आसपास में मिला तो एक बार शॉर्ट क्रिएट कर लीजिएगा, लेकिन उसके पास में पहुंचने का मौका ही नहीं दिया था। और 14,250 से एक्सपेक्टेड था शॉर्ट बनने की कोशिश हो सकती है और नीचे की तरफ इन Levels पे बाय बोला था। आज के दिन में वही होता हुआ नजर भी आया हुआ है।
डेली कैंडल अगर आप देखेंगे तो डेली कैंडल के अंदर में रेड कैंडल ऊपर की तरफ से प्रॉफिट बुकिंग है, नीचे की तरफ से आपको बाइंग भी देखने को मिल रही है। ये पॉजिटिव और ये बढ़िया चीज है। नीचे की तरफ से बाइंग है मतलब अभी भी मोमेंटम स्ट्रांग है, सेंटीमेंट पॉजिटिव है, बेरिश होने की जरूरत नहीं है। देखना यह है कि क्या इस डीप का जो डीप हुआ था उसका अपॉर्चुनिटी यूज किया है प्रॉपरली, जो आपके कॉल राइटर्स बैठे थे निकलने के लिए यूज किया है कि नहीं, वो समझना बहुत जरूरी है। और वो कहाँ से समझ में आएगा, वो समझ में आएगा हमें Option Chain से। लेवल ऑलरेडी हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिए तो Levels के बारे में ज़्यादा नहीं जाते हैं। ध्यान होना चाहिए 14,082, 14,040 के ऊपर में और ऊपर की तरफ 14,250 से 14,300 के आसपास में एक बार आपको ध्यान होना चाहिए। इन Levels के आसपास में एक बार बिकौली देखने को मिल सकती है। Option Chain क्लोजिंग कहाँ हुई है 14,137, सो 146, तो 14,150 को आज हम एट द मनी लेने वाले हैं। Normally I don't consider it, लेकिन यस 14,150 जब से ये Nifty 13,000 के ऊपर काम करना चालू किया, मैं 14,000 जो 50 के मल्टीपल्स हैं उनको भी थोड़ा सा ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना चालू किया हूँ। सो 14,150 का लेवल देखिए क्या डिस्कस कर रहा है आपसे। 22,447 लॉट का ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है। उसके इमीडिएटली नीचे 14,200 पे 66,330 लॉट का ओपन इंटरेस्ट है। नीचे आइए 44,310, 14,400 पे 58,469, 67,410, 14,500 पे। इनफैक्ट अगर आप देखेंगे तो आपको 14,250 पे भी 30,000, 33,159 का ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है। ज़्यादा एक्टिविटी कहाँ हुई है? सबसे ज़्यादा एक्टिविटी आपको देखने को मिल रही है 14,200 के ऊपर में, जो कि 31,014 का लेवल की एडिशन आज के दिन में है। राइटिंग हुई है क्वाड्रेंट वन के अंदर में राइटिंग, क्वाड्रेंट टू के अंदर में writing, out of the money के अंदर में थोड़ी एडिशन है, बट यस राइटिंग देखने को मिल रही है। एंड सरप्राइजिंगली या ऐसा बोलें स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस 14,200 बनता हुआ नजर आ रहा है with the addition of 31,000 lot. In the money के अंदर में थोड़ी सी यहाँ पे हमें <clears throat> हमें देखने को मिल रही है अनवाइंडिंग, लेकिन यस यहाँ पे अच्छी मीनिंगफुल राइटिंग देखने को मिल रही है। कॉल साइड में ऊपर की तरफ प्रेशर क्लियर कट दिख रहा है। पुट साइड में बात करिए, पुट साइड में 34,764, 14,100 पे, 14,000 पे 44,000 का देखने को मिल रहा है लेवल, 31,880 का, 4 13,900 पे हमें ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है। सो इज इट पॉसिबल कि क्या हम 14,000 के नीचे जाके कल के दिन में क्लोजिंग दें? फिलहाल डेटा देखते हुए, Option Chain देखते हुए ऐसा नहीं लग रहा है। अब ये फर्ज करिए कि कल के दिन में ग्लोबल मार्केट के चलते हुए आप ऊपर की तरफ अगर खुल जाते हैं, सो ये जो आज राइटिंग करके गए ना 31,000 पे, मान के चलिए आप 14,250 के आसपास ओपन करते हैं, 100 पॉइंट अप करते हैं, ट्रस्ट मी, यहां से आपको अनवाइंडिंग देखने को मिलेगी जो आपको 14,300 पे लेके जाएगी। चांसेस बनते हैं उस चीज के, अगर गैप अप ओपनिंग हुआ तो। अगर गैप अप ओपनिंग नहीं हुआ तो यही स्टार्टिंग है 15-20 मिनट तक उसी में चलते रहेगा, साइडवेज मूवमेंट होता रहेगा। फिर एक्सपायरी है तो 11-12 बजे तक शायद वैसा ही मूवमेंट चले और 12 बजे के बाद में मूवमेंट आता हुआ नजर आवे। लेकिन गैप अप ओपनिंग हुआ तो प्रेशर है, गैप डाउन ओपनिंग हुआ तो डेफिनेटली फिर प्रेशर आपको 14,100 पे देखने को मिलेगा। बट 14,000 के नीचे के Levels मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूं कल के दिन में। अगर आप बाहर की तरफ आई मीन टू से ओटीएम पे देखेंगे थर्ड क्वाड्रेंट में तो राइटिंग होते हुए नजर आ रही है, फोर्थ क्वाड्रेंट के अंदर में आपको लॉन्ग्स बनते हुए नजर आ रहा है। So this is all about Nifty. Range क्या हो सकती है, मुझे लग रहा है कल के दिन में आपको रेंज 14,050 से लेके 14,250 का रेंज ही देखने को मिलेगा, जो रेंज आज के दिन में हमें देखने को मिला हुआ है। आ, ये Nifty के बारे में, अगर Nifty का वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा। एट द सेम टाइम अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको डेली वीडियोस, डेली अपडेट्स मिलते रहें। At the same time thank you very much for no being with us as a platinum member. Hope आप बेनिफिट को एंजॉय कर रहे होंगे। होप आने वाला वीक और आने वाली एक्सपायरी आपके लिए जोरदार हो और आप खूब सारा पैसा कमाएं। Good night.